हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है StudyMon। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इस चैनल से ना सिर्फ आपके गुड मार्क्स आएंगे बल्कि आपके फुल मार्क्स आएंगे। इस चैनल में आपको मिलेगा एनसीईआरटी का line by line explanation, best notes, selected frequently asked questions यानी कि बोर्ड के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और एनसीईआरटी के बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर्स और जो एनसीईआरटी के बीच के बुक के क्वेश्चन आंसर्स होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आपको एग्जाम्स के लिए रिवीजन की बहुत ज़रूरत होती है। आप एग्ज़ाम के टाइम पे किताब खोल के तो नहीं बैठ सकते, इसलिए हम इस चैनल में आपके साथ रिवीजन वीडियोस भी शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है लेक्चर नंबर 2 में। तो आज हम जो हमारा केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है class 10th का साइंस का, उसका हम अगला हाफ पोर्शन कंप्लीट करेंगे। तो, अ, हम पढ़ने जा रहे हैं starting from types of chemical reactions, ठीक है। तो there are 5 types of chemical reactions जो कि हम एक के बाद एक आज स्टडी करेंगे, और Oxidation एंड रिडक्शन पे हमारा चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। मतलब कोरोजन एंड Rancidity एक और इसमें टॉपिक बचता है, उसके बाद हमारा ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। तो इसमें टोटल हमारे 5 टाइप्स है Chemical Reaction के। पहला टाइप है कॉम्बिनेशन Reaction, दूसरा टाइप है Decomposition Reaction, Displacement Reaction, Double Displacement Reaction, Oxidation and Reduction Reaction, ठीक है। तो हम इसको एक एक करके स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कॉम्बिनेशन Reaction से। तो कॉम्बिनेशन से हमें ये समझ पड़ रहा है कि कुछ कंबाइन हो रहा है, कुछ मिक्सअप हो रहा है। तो जैसे कि ये बेसिक मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है A plus B gives A B, ठीक है, यानी कि कुछ दो एलिमेंट्स या कंपाउंड्स आपस में कंबाइन होके हमें एक तीसरा प्रोडक्ट दे रहे हैं जिसकी प्रॉपर्टीज़ पहले वाले रिएक्टेंट से अलग होगी, ठीक है। ये बेसिक आइडिया होता है, बेसिक कॉन्सेप्ट होता है कॉम्बिनेशन Reaction का। जैसे एग्जांपल के लिए हमारी बुक में भी ये एग्जांपल दिया हुआ है कि जो क्विक लाइम है, सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड, चूना जिसको बोलते हैं हिंदी में, ये सॉलिड फॉर्म में है। उसमें अगर हम वाटर यानी पानी मिक्स कर दें तो जो हमारा क्विक लाइम से स्लेक्ड लाइम में कन्वर्ट हो जाएगा, aqueous slaked lime, calcium hydroxide इसको केमिकली बोला जाएगा। तो ये जो फॉर्म कम, कम, कम में कन्वर्ट हो गया, इस रिएक्शन को हम कॉम्बिनेशन Reaction के अंदर एग्जाम्पल के तौर पे लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्लेक्ड लाइम जो होता है वो वाइट वॉशिंग के लिए यूज़ किया जाता है, यानी कि दीवारों में वाइट वॉशिंग के लिए इसको पेंटर लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। स्लेक्ड लाइम को, अ, यूज़ किया जाता है वाइट वॉशिंग के लिए। उसके बाद अगली बात क्या आ रही है कि ये जो चूना पानी बना, ये जो कैल्शियम, अ, हाइड्रोक्साइड बना है हमारा, इसको जब ये मतलब क्या करते हैं, दीवार के ऊपर हम लोग चूने में पानी मिक्स करके अप्लाई कर देते हैं। तो जब ये चूना पानी वाला जो मिक्सचर है ये हमारा, अ, एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है। ये देखिए वॉल के ऊपर हमने C A O H whole twice लगा दिया है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लगा दिया अपने वॉल पे। जब ये एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करेगा तो इससे क्या बन जाएगा, यहाँ पर एक कार्बन का कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट डिपॉजिट हो जाएगा, ठीक है। कैसे? कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे बनता है और वाटर यानी इवापोरेट हो जाता है, वो वाटर तो लिक्विड फॉर्म में रहता है, फिर इवापोरेट हो जाता है। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है इसके साथ में जब एटमॉस्फेयर की एयर, एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगा, जिससे वाइट शाइनी स्मूथ टेक्सचर मिलेगा दीवार को। इस तरीके से ये वाइट वॉशिंग में यूज़ किया जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि वाइट वॉशिंग में किसको यूज़ किया जाता है, क्या प्रोसेस होता है, क्या डिपॉजिट होता है, ठीक है। तो उसमें आप इसको मेंशन कर सकते हैं। अब हम अगले तरफ बढ़ते हुए, तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि कॉम्बिनेशन की डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन समझने के लिए मैंने यहाँ पे सिंपल फॉर्म में डेफिनेशन लिखी है कि दोज रिएक्शंस, ऐसी रिएक्शन जिनमें कि टू और मोर सब्सटेंसेस, दो या दो से अधिक सब्सटेंसेस कंबाइन हो जाएं to form a single substance are called combination reactions, ठीक है। सिंपल सी है। अब इसमें एग्जाम्पल के लिए एक और एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि कार्बन प्लस ऑक्सीजन कर दिया तो कार्बन डाइऑक्साइड बन गई। ये बैलेंस्ड इक्वेशन भी है, इसमें आपको कुछ बैलेंस करने की भी ज़रूरत नहीं है। फिर एक और एग्जाम्पल है डाइजेशन का आपका। डाइजेशन में क्या होता है कि जो फूड रहता है मोस्टली वो कार्बोहाइड्रेट रहता है, ठीक है। ये जो कार्बोहाइड्रेट है ये ब्रेक डाउन हो जाता है ग्लूकोज में। ये ग्लूकोज रिएक्ट करता है ऑक्सीजन से, जो आपकी बॉडी सेल्स में ऑक्सीजन आता है रेस्पिरेशन के थ्रू, उसकी वजह से, अ, मतलब आप जब ब्रीदिंग करेंगे तो जो ऑक्सीजन इनटेक होगा वो ऑक्सीजन आपके ग्लूकोज के साथ जब रिएक्ट करेगा तो एनर्जी मिलेगी आपको। इस होल प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, रेस्पिरेशन, ठीक है। और ये जो ब्रेक डाउन हुआ है यहाँ पे, ये डाइजेशन का प्रोसेस है। अब इसको ही डेटा, अ, अ, डिफाइन करने वाली या रिप्रेजेंट करने वाली एक रिएक्शन है, वो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, आप इसको सिंपली रट सकते हैं, बाय हार्ट कर लीजिए इसको। तो C six H twelve O six ये ग्लूकोज है, ये जब रिएक्ट करेगा आपके सिक्स ऑक्सीजन से, ये बैलेंस्ड इक्वेशन है, इसमें कुछ बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं है। सिक्स ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा six carbon dioxide aqueous plus six hydrogen, sorry six water molecules plus energy, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन है, C six H twelve O six plus six O two gives six C O two plus six H two O, ठीक है। दोनों साइड सभी मॉलिक्यूल्स बैलेंस्ड है, आप चेक कर सकते हैं। तो अब हम आगे चलते हैं।
अब आप देखिए कि आपकी बुक में यहाँ पे क्या मेंशन है। देखिए कि जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है उसके कुछ एग्जांपल्स डिस्कस किए, मैंने भी डिस्कस कर दिए, पर मैं एक बार बुक से रेफर कर रही हूँ उसमें। बर्निंग ऑफ कोल, आपका जो पहला वाला एग्जाम्पल था वो बर्निंग ऑफ कोल का था। दूसरा है वाटर बनना, कैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन रिएक्ट करके वाटर बना दे, ठीक है। सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको बता दिया है, जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस, चाहे वो एलिमेंट हो चाहे कंपाउंड हो, वो कंबाइन हो जाए और एक सिंगल प्रोडक्ट बनाए, तो ऐसी रिएक्शन को हम बोलते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद हम देख रहे हैं एक्टिविटी 1.4 में। तो एक्टिविटी 1.4 में वही रिएक्शन थी कि आपको क्विक लाइम में वाटर मिला के उसको स्लेक्ड लाइम बनाना था, ठीक है। ये देखिए आप, ये यही वाली रिएक्शन है, उसमें कुछ चेंज नहीं है। तो इस रिएक्शन में एक बात नोटिस की गई है कि उसमें से हीट निकलेगी, हीट इवॉल्व होगी, ठीक है। तो ये इस वजह से जो रिएक्शन है, रिएक्शन मिक्सचर वो वार्म हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको एक और इम्पॉर्टेंट बात पता चल रही है कि ऐसी रिएक्शंस जिसमें से हीट रिलीज़ हो, जब प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो उस टाइम हीट रिलीज़ हो, ऐसी रिएक्शंस को हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। अब आपसे एक्सोथर्मिक रिएक्शन की डेफिनेशन पूछी जा सकती है तो आप बता देंगे, और अगर आपसे ये पूछा गया कि इसका कोई एग्जांपल दीजिए तो सिंपल सा एग्जांपल है बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस, कुछ बर्न कर दो तो हीट तो इवॉल्व होगी ना, सिंपल एग्जांपल। तो आप चाहें तो वो C A O plus H two O वाला भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं, ये भी अच्छा एग्जाम्पल है। और यहाँ पे है मीथेन, ये जो मॉलिक्यूल है सी एच फोर, ये मीथेन का है, plus two O two gives C O two plus two H two O, ठीक है। तो ये क्या है, बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस। अच्छा, फिर उसके बाद रेस्पिरेशन जो प्रोसेस होता है, वो जो six C C six H twelve O six वाला रिएक्शन था ना, वही वाला रिएक्शन। तो do you know that respiration is an exothermic process? तो आपको ये पता होना चाहिए कि रेस्पिरेशन भी एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस ही है। इवन डाइजेशन में भी आपका आ, कुछ टाइम से आ, कुछ प्रोसेस जो रहता है वो रेस्पिरेशन का उसमें होता है और वो एक्सोथर्मिक होता है। एक्सोथर्मिक होता है क्योंकि उसमें से थोड़ी एनर्जी रिलीज़ होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ ये एनर्जी रिलीज़ हो रही है, तो इसका मतलब हीट रिलीज़ हुआ, तो वो थोड़ा सा एक्सोथर्मिक यहाँ पे भी हम इसको लिख सकते हैं। ऑल्सो एक और इसमें थर्ड पॉइंट ये था कि decomposition of vegetable matter into compost, यानी कि जो वेजिटेबल मैटर है जैसे कि एप्पल के छिलके हो गए, बनाना के जो पील हो गया, या फिर कुछ भी खाने पीने का मटेरियल वेजिटेबल से रिलेटेड, तो वो जो है वो भी अगर वो डीकम्पोज हो जाता है और कंपोस्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो वो भी एक आ, कैसी प्रोसेस हुई, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। तो हमने एक्सोथर्मिक प्रोसेस पे डिस्कशन कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट रिएक्शन के ऊपर, नेक्स्ट टाइप ऑफ रिएक्शन जो कि हमारा Decomposition Reaction.
तो Decomposition Reaction में क्या होता है, देखिए दोस्तों, सिंगल रिएक्टेंट कंपाउंड, एक सिंगल रिएक्टेंट कंपाउंड है, ये देखिए A B single reactant compound, ये टूट के किसमें स्प्लिट हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है आप कह सकते हैं किसमें, ए प्लस बी में या और में भी, जैसे ए बी सी है। ये तो जनरल आपको एक समझाने के लिए मैंने कॉन्सेप्ट बताने के लिए लिखा है। तो ए बी जो है वो टूट के स्प्लिट हो जाएगा ए प्लस बी में, ठीक है। अब इसको आप याद कैसे रख सकते हैं कि डीकम्पोजिशन जो है वो एनिमी है या फिर उल्टा है, बिल्कुल उल्टा है किसका, कॉम्बिनेशन का, ठीक है। डीकम्पोजिशन और, और कॉम्बिनेशन दोनों दोस्त नहीं है, दुश्मन है, ठीक है। जो ये है उसका जस्ट उल्टा ये है, ठीक है। अच्छा, अब डीकम्पोजिशन का एग्जाम्पल ये देखिए आप, वो जो प्रोसेस जिससे कि हमने कैल्शियम कार्बोनेट बनाया था उसी को अगर आप हीट कर देते हैं, ठीक है। मोस्टली डीकम्पोजिशन की प्रोसेस में कोई ना कोई कैट, ऐसा हमको सप्लाई करना पड़ता है, या तो आप थर्मल डीकम्पोजिशन, अभी हम देखेंगे थर्मल डीकम्पोजिशन, इलेक्ट्रिकल और through light, okay, photo, photo वाला जो डीकम्पोजिशन होता है वो भी हम देखेंगे। तो यूजुअली डीकम्पोजिशन करवाने के लिए कोई एक एजेंट का हमको ज़रूरत पड़ता है, सोर्स का एक। तो यहाँ पे डेल्टा मतलब होता है हीट किया, ठीक है। यहाँ देखिए मैंने डेल्टा लिखा है, डेल्टा लिखा है मतलब हीट हुआ है। तो आप पहचान सकते हैं कि ये रिएक्शन डीकम्पोजिशन की है क्योंकि इसमें एक सिंगल कंपाउंड को हीट की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो टूट के किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको कि आप चूना बोल सकते हो या आप क्विक लाइम बोल सकते हो, और इसी को हम सीमेंट बनाने में भी यूज़ कर सकते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपकी एनसीईआरटी की बुक में भी लिखा है। प्लस इसमें क्या रिलीज़ होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ठीक है। वही मतलब आप ये देखिए कि जो कैल्शियम ऑक्साइड के जो कि आपने दीवार पे अप्लाई किया था, आ, उसमें जैसे ही एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड ने रिएक्ट किया था तो वो कैल्शियम कार्बोनेट में कन्वर्ट हो गया था पहले कॉम्बिनेशन रिएक्शन में। अब इसको हीट करके आपने किसमें कन्वर्ट कर दिया, कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल था, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। उसके बाद अब हम चलते हैं डीकम्पोजिशन में रिएक्शन में टाइप्स पे, ठीक है। इसके तीन टाइप है जैसा कि मैंने आपको बताया था। एक तो है थर्मल डीकम्पोजिशन, दूसरा है इलेक्ट्रिक थ्रू इलेक्ट्रिक वाला डीकम्पोजिशन, और तीसरा है फोटो डीकम्पोजिशन, या हम कह सकते हैं decomposition with the help of light energy, ठीक है। तो पहला हम डिस्कस करते हैं, पहला है थर्मल डीकम्पोजिशन। तो decomposition reaction is carried out by heating, इस प्रोसेस में हम हीट का इस्तेमाल करते हैं। और इसके आपके पास कैसे एग्जाम्पल हो गया, एक तो ये हो गया कि आपने फेरस सल्फेट लिया उसको आपने हीट कर दिया तो वो किसमें कन्वर्ट हो गया, ferric oxide plus sulphur dioxide plus sulphur trioxide, ठीक है। फिर उसके बाद एक और एग्जांपल है हमारे पास कि हमने लेड नाइट्रेट को लिया, उसको हीट किया तो वो कन्वर्ट हो गया lead oxide plus nitrogen dioxide plus oxygen gas में, ठीक है। ये दो एग्जाम्पल्स हैं, मतलब रटने की बात नहीं है पर ठीक है, जैसे आपको याद रहे तो अच्छी बात है, सिंपल है। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर इसमें एक अच्छा एग्जांपल है। कुछ इसमें ज़्यादा रटने जैसा नहीं है, आपको कुछ नहीं करना, बस वाटर जो है वो उसका ब्रेकडाउन हो रहा है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, जिससे कि वो बना था। कॉम्बिनेशन में हमने देखा था कि इसी से वो बना था और इसमें उसका डिकम्पोजिशन हो रहा है। तो ये आपने क्या प्रोवाइड किया, इलेक्ट्रिसिटी इस डिकम्पोजिशन को करवाने के लिए, ठीक है, इसलिए ये इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन हो गया। अब आगे चलते हैं हम। तो फ्रेंड्स अगला है डिकम्पोजिशन बाय लाइट, ठीक है। टू ए जी सी एल, ठीक है, सिल्वर क्लोराइड है, वाइट कलर का पाउडर जैसा रहता है, उसको हमने लाइट की प्रेजेंस में रख दिया तो आप अगले दिन देखोगे, ये आपकी एक्टिविटी भी है, तो आप उसको अगले दिन देखोगे तो वो ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, सिल्वर प्लस उसमें से क्लोरीन गैस बाहर निकल जाएगी, ठीक है। अच्छा, इस इस रिएक्शन को आप ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। बस ये आपको रिमेम याद रहिए रखना है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में कौन सी रिएक्शन यूज़ होती है, तो ये सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड वाली रिएक्शन, उसको बस लाइट में रख देंगे तो वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाएगा और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। बैलेंस भी बिल्कुल सिंपल है, ये टू ए जी था तो यहाँ पे भी टू ए जी हो गया और ये क्लोरीन गैस और ब्रोमीन गैस बाहर निकल गई, ठीक है, ओके। अब एक बात और है इसमें कि हमने देखा था एक्सोथर्मिक प्रोसेस, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस भी एक चीज़ होता है कि ऐसी प्रोसेसेस जिसमें कि हीट जो है, जो एक्सटर्नल हीट है, एटमॉस्फेयर की जो हीट है वो एब्जॉर्ब हो जाए और आपका जो यूटेंसिल है, आपका बीकर है, जो भी है जिसमें भी आपने रिएक्शन करवाई है वो चीज़ ठंडा हो जाए, यानी कि कोल्ड हो जाए। तो जिसमें हीट आपने एब्जॉर्ब कर ली तो वहाँ से हीट रिप्लेस हो गई, तो वहाँ क्या आ गया, ठंडे ठंडा हो गया पूरा, ठीक है, कोल्ड हो गया। तो ऐसी रिएक्शंस जहाँ पे हीट एब्जॉर्ब हो जाए उन्हें हम बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शंस, ठीक है। एक्सोथर्मिक कौन सी थी, जिसमें से हीट रिलीज हो जाए, यानी आप टच करो तो आपको गर्म लगे, और एंडोथर्मिक में आप टच करोगे तो आपको ठंडा लगेगा, ठीक है। एक ये भी बात थी एनसीईआरटी में, तो मैंने डिस्कस कर दिया। उसके बाद है यूजेस। तो यूजेस क्या है, to extract metal from their oxides and chlorides. अब इसमें क्या होता है कि जो आपकी Decomposition Reaction है वो किस लिए यूज़ होती है कि आप देखिए जो आपके मेटल्स है ना, वो प्योर फॉर्म में तो एग्जिस्ट नहीं करते। ऐसा नहीं है कि आप बस गए और आपको सिल्वर मिल गया, आप उठा के ले आए, ऐसा नहीं होता है। सोडियम आपको वहाँ रखा हुआ मिल गया, आप ले आए, ऐसा नहीं होता है। वो सोडियम या फिर जो सिल्वर है, ये सब लोग जो रहते हैं ना, वो रिएक्ट कर लेते हैं इनके ऑक्सीजन के साथ में, क्लोरीन के साथ में, ऐसे गैसेस के साथ में वो मतलब ऐसे दूसरे एलिमेंट्स के साथ में रिएक्ट करके कंपाउंड्स बना लेते हैं। तो इन कंपाउंड्स को हम क्या बोलते हैं, जैसे किसी मेटल ने अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर लिया तो वो ऑक्साइड हो गया, मेटल ऑक्साइड, अब सोडियम ऑक्साइड ऐसा। फिर अगर किसी ने क्लोराइड के साथ में रिएक्ट कर लिया तो वो क्लोरीन के साथ में रिएक्ट कर लिया, सॉरी, तो वो हो जाएगा, जैसे सोडियम ने रिएक्ट कर लिया क्लोरीन के साथ में तो वो हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। देखिए सोडियम बहुत ज़्यादा, सोडियम पोटेशियम ये लोग बहुत ज़्यादा कैसे हैं, रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। हम इसके बारे में जो हमारा चैप्टर आएगा कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, वहाँ पे हम पीरियोडिक टेबल थोड़ी डिस्कस करेंगे, तो आप वहाँ भी देख सकते हैं इस बारे में। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि इसी में आप एग्जाम्पल के लिए ये लिख सकते हैं कि जो सोडियम मेटल है उसको अगर आपको एक्सट्रैक्ट करना है, मतलब जैसे कि ये जो सोडियम है ये तो क्लोरीन के साथ में है, सोडियम क्लोराइड के फॉर्म में है, लेकिन आपको तो सिर्फ सोडियम चाहिए, तो इस सोडियम को इस क्लोराइड से अलग करने के लिए, एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो प्रोसेस होता है वो होता है इलेक्ट्रोलाइसिस का। तो आप ये जो डीकम्पोजिशन है इस NaCl का टूट के Na और Cl में टूट जाना, वो यहाँ पे यूज़ होगा ये प्रोसेस। इस प्रोसेस को कराने के लिए भी आप Decomposition Reaction का यूज़ करेंगे, लेकिन इलेक्ट्रिक वाला, तो उसको हम इलेक्ट्रोलाइसिस बोल देंगे, ठीक है। अब आप ये देखिए, आपकी जो ये वाली जो एक्टिविटी है आपकी 1.6, इसमें थर्मल डीकम्पोजिशन हो रहा है, ठीक है। आप हीट प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये डिकम्पोज हो जाएगा, ठीक है। इसका रिएक्शन ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, ये इसकी रिएक्शन हो गई, ठीक है, कि आपका जो लेड नाइट्रेट है वो टूट के, यानी आपने हीट प्रोवाइड की तो वो इन पार्टिकल्स में टूट गया, पार्टिकल्स नहीं इन कंपाउंड्स में टूट गया। फिर आपका जो ये वाला रिएक्ट एक्टिविटी है वो बता रहा है कि आपने वाटर को टू एच टू ओ को तोड़ के आपने क्या बना लिया, two H two plus O two. तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी वाला डीकम्पोजिशन शो हो रहा है, ठीक है। और ये जो थर्ड वाला है इसमें आपका क्या हो रहा है, सिल्वर क्लोराइड जो है वो वाइट से ग्रे में चेंज हो जाएगा अगर सनलाइट पड़ेगी तो। तो यहाँ पे लाइट वाला डीकम्पोजिशन हो रहा है। तो ये तीन एग्जाम्पल्स थे, इसके थ्रू आप इन तीनों सब टाइप्स को याद रख सकते हैं। तो अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। तो a solution of a substance X is used for white washing. तो आपसे एक्स पूछा है कि एक्स क्या है, उसका फॉर्मूला लिखना है। तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि क्विक लाइम जो हमारा है कैल्शियम ऑक्साइड, उसी को जिसका फार्मूला है सी ए ओ, उसी को हम यूज़ करते हैं किसके लिए, वाइट वॉशिंग के लिए, ठीक है। उसके बाद आपका सेकंड पॉइंट है कि write the reaction of substance X named in above with water, यानी आपको इस एक्स के यानी कि सी ए ओ के साथ में वाटर का रिएक्शन करवाना है। ये देखिए, तो इससे क्या बनेगा आपको पता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम ये whole twice, O H whole twice, ठीक है।
फिर सेकंड क्वेश्चन आपका क्या है कि जो आपकी एक्टिविटी 1.7, तो मैंने आपको बता दिया था एक्टिविटी 1.7 जो है वो इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर है। जो आपका टू एच टू ओ है वो टू एच टू और ओ टू यानी कि वाटर जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट रहा है। तो ये जो आपकी एक्टिविटी है इसमें उन्होंने पूछा है कि एक जो गैस है उसकी क्वांटिटी डबल क्यों है दूसरी गैस से, ठीक है। वाई ऐसा क्यों हो रहा है कि एक गैस की क्वांटिटी दूसरी गैस से डबल है, ये देखिए डबल है। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको एक गैस का नाम भी बताना है, ठीक है। तो हम सिंपल से लिख देते हैं, हम सबसे पहले हम बोलेंगे कि the activity was of electrolysis of water, और दूसरा ये कि ये जो रिएक्शन हो रही है आप ये मेंशन कर दीजिए कि ये जो रिएक्शन यहाँ पे जो टेक प्लेस हो रही है, the reaction which is taking place here is this one, आप मेंशन कर दीजिए। फिर आप लिख सकते हैं कि H two O has two part of hydrogen, इसमें देखिए वाटर में दो पार्ट हाइड्रोजन का है और एक पार्ट ऑक्सीजन का है, तो इस तरीके से आपका ये आंसर हो गया। तो अब देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला रिएक्शन है तीसरा वाला, ये है Displacement Reaction. इसमें सिंपल मैंने आपको देखिए ये पिक्टोरियली समझाने की कोशिश की है कि एक आप देख सकते हैं एक बहुत स्ट्रॉन्ग आदमी है समझ लीजिए, और दो लोग साथ में हैं, और वो जो स्ट्रॉन्ग आदमी है वो आया और उसने वीक आदमी को हटा दिया और खुद आ गया, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग आदमी ने वीक आदमी को हटा दिया, बस यही होता है इसमें। तो इस रिएक्शन में क्या होता है कि आप देख सकते हैं ए है, सपोज ए स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ए ने बी सी को देखा, ठीक है, बी सी एक कंपाउंड है, ए आया, उसने देखा कि बी तो वीक है, मैं उसकी जगह ले सकता हूँ, तो वो आके बी की जगह ले लेगा और खुद ए सी हो जाएगा और बी अलग हो जाएगा। बस बहुत सिंपल है। आप इसको वर्ड्स में बोले तो क्या होगा, those reaction in which one element takes the place of another element in a compound, ठीक है, ऐसी रिएक्शन जिसमें कि एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट की जगह ले लेता है, ठीक है, उसको डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है। इसको एग्जाम्पल से समझे तो देखिए आयरन जो है वो क्या करता है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन जो रहता है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, इसमें आयरन देखता है कि कॉपर से तो ज़्यादा शक्तिशाली हूँ मैं, तो वो आता है और वो आयरन को, आयरन जो रहता है वो कॉपर की जगह ले लेता है और कॉपर को भगा देता है, ठीक है। और इसमें कलर चेंज क्या हुआ है केमिकली, देखिए आयरन ग्रे था, कॉपर ब्लू था, फिर आयरन सल्फेट जो बना ये कैसा हो गया, ग्रे ग्रीनिश, ठीक है, ब्लू से ग्रीनिश हो गया। और ये कॉपर जो है उसका ओरिजिनल कलर क्या रहता है, रेड ब्राउन, तो वो यहाँ पे आ गया। तो आप टेक्निकली देखा जाए तो इसमें क्या हो रहा है कि जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट है वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट को उसके एक्वस सॉल्यूशन में से डिस्प्लेस कर देगा, ठीक है। More reactive element displaces less reactive element from its aqueous solution. अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने कहा ना मोर रिएक्टिव, तो जो हमारी आप केमिस्ट्री में और आगे देखेंगे कि मेटल्स की रिएक्टिविटी सीरीज़ होती है, ठीक है, मतलब कि कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कौन ज़्यादा वीक है, ऐसे पूरा हम डिक्रीजिंग ऑर्डर इंक्रीजिंग ऑर्डर में शो करते हैं। तो हम उसी टेबल के हिसाब से आयरन जो है वो कॉपर से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए आयरन जो है वो कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा। पर अगर आप सोचें उल्टा हो जाए कि जो आयरन सल्फेट सॉल्यूशन है उसमें मैं कॉपर डाल दूँ तो क्या कॉपर कुछ कर पाएगा? नहीं, नहीं कर पाएगा, इसलिए यहाँ पे रिएक्शन हुई ही नहीं, ठीक है। इसमें बुक में जो एक्टिविटी 1.9 है वो यही चीज़ डिस्कस कर रही है, इसी रिएक्शन को उसमें डायग्रामेटिकली समझाया है, ठीक है। अब हम चलते हैं Double Displacement Reaction पे, ठीक है। तो Double Displacement Reaction में क्या होता है कि इसमें होता है exchange of cation and anion, ठीक है। इसमें देखिए आपने पढ़ा ही होगा, एक तो कैटायन होता है किसी भी कंपाउंड में जो कि पॉजिटिव रहता है, और एक होता है एनायन जो कि नेगेटिव रहता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एन ए सी एल है, तो जो एन ए है वो पॉजिटिव है और जो सी एल है वो नेगेटिव है, ठीक है। मतलब कि ये कैटायन है और ये एनायन है, ठीक है, तभी तो कंपाउंड बन के रह रहे हैं साथ में। तो ऐसे हमारे पास मान लीजिए दो कंपाउंड है, एक तो हमारे पास ए बी है और एक सी डी है। तो इस हिसाब से क्या होगा कि ए जो है वो सी के साथ आ जाएगा, ये प्लस, मतलब ऐसा नहीं होगा, ये थोड़ा सा मैंने मिस्टेक कर दिया यहाँ पे, मतलब यहाँ पे जो एक कैटायन है वो इस एनायन को छोड़ के दूसरे एनायन के साथ आ जाएगा, और ये वाला जो कैटायन एनायन है वो यहाँ के कैटायन के साथ आ जाएगा, ठीक है, ऐसा होगा इसमें। तो those reaction in which two compounds, दो कंपाउंड्स हैं, दोनों कंपाउंड्स हैं, ठीक है, कोई भी एलिमेंट नहीं है, दोनों कंपाउंड्स हैं, react by an exchange of ions, इनमें आयंस एक्सचेंज हो जाएँगे, ठीक है, ताकि दो नए कंपाउंड बन जाए। इस रिएक्शन को हम डबल डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे। जैसे यहाँ पे क्या था कि एक एलिमेंट था और एक कंपाउंड था और सिर्फ एक बार डिस्प्लेसमेंट हो रहा था, यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है, दोनों ने आपस में आकर डिस्प्लेसमेंट कर लिया है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देखिए, ये जो आपका ए जी एन ओ थ्री है, ठीक है, ये ए जी एन ओ थ्री जो है और एन ए सी एल है, ये दो कंपाउंड्स हैं, ठीक है। इसमें कैटायन क्या है ये, इसमें एनायन क्या है एन ओ थ्री, ठीक है, इसमें कैटायन क्या है सोडियम, और इसमें एनायन क्या है क्लोरीन, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, एक्सचेंज हो जाएगा, ये जो ए जी है वो सी एल के साथ आ गया और ये जो एन ओ थ्री एनायन था वो कैटायन के साथ आ गया, ठीक है। तो ये हो गया ए जी सी एल और ये हो गया N A N O three sodium nitrate, ठीक है। ये ए जी सी एल की पी पी टी बन जाती है। अब पी पी टी क्या होता है, प्रेसिपिटेट, ठीक है। तो इनसॉल्युबल सॉलिड फॉर्म्ड, जो इनसॉल्युबल सॉलिड बना है, मतलब इनसॉल्युबल मतलब जो कि घुल नहीं पाया, जो नीचे बैठ गया, ऐसा सॉलिड जो बना है वो सॉल्यूशन में से सेपरेट हो जाता है, separates out from the solution. ऐसी चीज़ को हम बोलते हैं पीपीटी। इस रिएक्शन को हम बोलेंगे प्रेसिपिटेशन Reaction, ठीक है। तो डबल डिस्प्लेसमेंट में प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन Reaction होता है, ठीक है। जैसे डीकम्पोजिशन में आपको कोई ना कोई, अ, अ, ऐसे एजेंट देना पड़ेगा करवाने के लिए, वैसे आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं कि प्रेसिपिटेट मोस्टली फॉर्म होता है, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट रिएक्शन पे। और इसमें आपको कुछ भी डाउट हो, कोई भी कहीं पे भी मिस्टेक लग रहा हो, कुछ भी आपको ऐसा लगा हो कि यार मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, तो आप बिल्कुल comment section में लिख सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल समझा दूँगी। कोई आपको किसी टॉपिक पे लेक्चर चाहिए तो आप वो भी मुझे comment section में बता दीजिए, तो मैं उस पर भी लेक्चर बना दूँगी आपके लिए। सिर्फ साइंस नहीं, और कोई सब्जेक्ट पे चाहिए तो भी आप बोल सकते हैं। अब अगला चलते हैं हम लोग Oxidation and Reduction Reaction पे, ठीक है। अब देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया। Oxidation मतलब क्या होता है कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। किसी रिएक्शन में अगर आपको किसी एलिमेंट में आ, के लेफ्ट साइड पे आपको एलिमेंट दिख रहा है, लेकिन राइट साइड पे आपको उसमें ऑक्सीजन मिला हुआ दिख रहा है, यानी कि ऑक्सीजन ऐड हो गया, तो इस प्रोसेस को हम बोलेंगे Oxidation. मतलब आपको पहचानना कैसे है कि Oxidation हुआ या रिडक्शन हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया Oxidation. अच्छा एक और बात क्या है, अगर कहीं से हाइड्रोजन रिमूव हो जाए, मतलब ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं है लेकिन हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, उस प्रोसेस को भी हम क्या कहेंगे, Oxidation ही कहेंगे। प्लस यानी addition of oxygen and minus यानी कि, अ, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, इन दोनों चीज़ को हम क्या बोलेंगे, Oxidation. उल्टा चलता है। रिडक्शन में क्या होगा कि इसका जस्ट उल्टा, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, तो सब्सटेंसेस, ऐसे सब्सटेंसेस जो कि आपको दे ऑक्सीजन, मतलब कि ऐसे सब्सटेंसेस जो कि ऑक्सीजन ऐड कर दे, वो होंगे, वो Oxidation में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होंगे। और या फिर जो हाइड्रोजन रिमूव कर दे, ठीक है, या ऐसी रिड्यूसिंग एजेंट में कौन होंगे जो कि हाइड्रोजन दे दे या ऑक्सीजन ले ले। अब ये कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, वो मैं आपको भी बताती हूँ। मगर एक बात और है इसमें, एक बात और है कि जब Oxidation और Reduction Reaction साथ में हो तो उस चीज़ को एट द सेम टाइम हो रही हो तो उसको हम बोलेंगे रिडॉक्स Reaction. इससे समझते हैं हम लोग इस रिएक्शन से कि मैं क्या कहना चाह रही थी। देखिए सी यू ओ कॉपर ऑक्साइड, उसमें आपने हाइड्रोजन डाल दिया तो आपको क्या मिला, कॉपर प्लस हाइड, हाँ, क्या बोलेंगे इसको, वाटर। तो इसमें देखिए यहाँ पे मेंशन है, सीधे से देखिए आप, ये जो हाइड्रोजन है यहाँ पे ऑब्जर्व करिए, हाइड्रोजन आगे चल के देखिए इसमें ऑक्सीजन ऐड हो गया। तो हमने देखा था कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ये क्या होता है, Oxidation, ठीक है, वही हुआ है यहाँ पे। ये देखिए आप, ये ऑक्सीजन ऐड हो गया तो ये क्या हो गया, Oxidation. और यहाँ देखिए ये जो कॉपर ऑक्साइड है, यहाँ ऑक्सीजन ऑलरेडी है, लेकिन इसमें से ऑक्सीजन रिमूव हो गया। यहाँ देखिए यहाँ पे कोई ऑक्सीजन नहीं है, यानी कि इस जो कॉपर ऑक्साइड है इसमें क्या हुआ है, रिडक्शन। तो आपसे चार बातें पूछी जा सकती। पहला, कौन सा सब्सटेंस ऑक्सीडाइज हुआ है, आप क्या बताएंगे। देखिए कौन सा सब्सटेंस ऑक्सीडाइज हुआ है मतलब किसमें हाइड्रोजन, मतलब किसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ है। तो आप देखिए यहाँ पे किसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ है, हाइड्रोजन में, क्योंकि वो वाटर में चेंज हो गया, यहाँ ऑक्सीजन है। दूसरा कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा सब्सटेंस रिड्यूस हुआ है, रिड्यूस हुआ है तो आप देखिए यहाँ से ऑक्सीजन हट गया, ये देखिए, तो ये क्या हो गया, कॉपर ऑक्साइड हमारा रिड्यूस हुआ है। फिर आपसे पूछ सकते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है। तो देखिए किसने अपना ऑक्सीजन लूज़ किया, इसने लूज़ किया ना, दिया किसको, इसको, लूज़ किसने किया, इसने किया, इसलिए ये पूरा क्या हो गया हमारा ऑक्सीडाइज करने वाला एजेंट। हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज हुआ है, लेकिन हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज किया किसने, कॉपर ऑक्साइड ने, अपना Oxidation, अपना ऑक्सीजन दे के, ठीक है। तो ये जो ऑक्सीजन है हमारा वो चला गया यहाँ से, इसलिए ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन बना, कॉपर ऑक्साइड। फिर रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, तो रिड्यूस किसने किया, मतलब कि किसने ऑक्सीजन ले लिया। आप दो बातें कर सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि इसने, किसने डोनेट कर दिया, किसने दे दिया या किसने ले लिया, तो हाइड्रोजन ने इसका ऑक्सीजन ले लिया, ठीक है, तो इसलिए रिड्यूस किसने किया, हाइड्रोजन ने, ठीक है। बहुत सिंपल है, एक बार इसको आप रिवाइज करेंगे आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। फिर एक और एग्जाम्पल के लिए देखिए, जैसे यहाँ पे देखिए H two S plus chlorine gives sulphur plus two H C L, ये क्या है, हाइड्रोजन सल्फाइड, और ये क्या है, हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि जब यहाँ से आप यहाँ पे पहुँचे तो सल्फ़र तो है पर हाइड्रोजन नहीं है, तो हमने देखा था कि अगर हाइड्रोजन रिमूव हो जाता है तो वो भी क्या होगा, Oxidation होगा। ये देखिए ऐसे ही यहाँ पे हुआ है, हाइड्रोजन रिमूव हो गया, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Oxidation. अब यहाँ देखिए ये जो क्लोरीन है इसमें हाइड्रोजन ऐड हो गया, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन रिडक्शन, ठीक है। ये देखिए आप यहाँ पे ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं है, लेकिन फिर भी हम Oxidation रिडक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने इस चीज़ को भी क्लियर कर लिया है। आपको कोई भी डाउट हो आप मुझसे बिल्कुल पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हम लोग।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इफ़ेक्ट ऑफ Oxidation, ठीक है। इफेक्ट ऑफ Oxidation क्या होगा? दो इफेक्ट होते हैं Oxidation के, मतलब कि किसी खाने के, मोस्टली खाने की बात करें हम, खाने की या फिर मेटल्स की, ठीक है। तो मोस्टली क्या होगा कि किसी भी सब्सटेंस के ऊपर जब ऑक्सीजन आ जाए, मतलब वो सब्सटेंस ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ जाए, तो उस पर क्या असर पड़ेगा? तो उस पर या तो मेटल्स पे असर पड़ने की बात करें हम लोग, और या फिर हम लोग फूड पे असर करने की बात करें, ठीक है। तो पहला है हमारा कोरोजन, कोरोजन, दूसरा है हमारा रैंसिडिटी। तो हम दोनों डिस्कस करेंगे। पहला है हमारा कोरोजन, ठीक है। आप ये जितने भी नोट्स हैं इसको आप लिख भी सकते हैं अपनी कॉपी में, बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर किया है, एनसीईआरटी से बिल्कुल भी कहीं भी डिफरेंट नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको लिख सकते हैं। कोरोजन की डेफिनेशन क्या होगी कि process in which metals are eaten up gradually, ऐसी प्रोसेस जिसमें कि मेटल्स, जो मेटल्स हैं वो ईटन अप, अब ईटन अप मतलब खा जाना, तो लिटरल सेंस में खा जाना नहीं होता, मतलब वो हाँ, वैसे कह भी सकते हैं हम लोग ऐसा। तो ईटन अप मतलब खा जाना, ख़राब हो जाना, ठीक है। ईटन अप ग्रेजुअली, धीरे धीरे, by the action of air moisture. देखें हवा में भी और जो नमी होती है मॉइस्चर उसमें भी, या फिर कोई केमिकल है उसमें भी अगर ऑक्सीजन है तो इस केस में अगर ये तीनों चीज़ें अगर मेटल की सरफेस से रिएक्ट कर जाएं और उस वजह से मेटल धीरे धीरे डिटेरियोट होने लगे, या हम कह सकते हैं ईटन अप ग्रेजुअली, धीरे धीरे ख़राब होने लगे, तो इस केस में हम कहेंगे क्या हो गया है, कोरोजन हो गया है, ठीक है। फिर मोस्ट कॉमन फॉर्म कोरोजन का फॉर्म, मोस्ट कॉमन फॉर्म क्या होता है, रस्टिंग, ठीक है। अब देखिए रस्टिंग का रिएक्शन क्या है, ठीक है। रस्टिंग की रिएक्शन आपकी बुक में नहीं है पर ये इंपॉर्टेंट है, तो आप देख लीजिए इसको। रस्टिंग की रिएक्शन क्या है, आयरन, ये बैलेंस्ड है इसलिए यहाँ पे फोर टू थ्री ऐसे लगा हुआ है मोस्टली। देखिए आप इधर फोर एफ ई यानी आयरन ने जब, मतलब हम बात करें एक आयरन के सरफेस की, ठीक है, एक आयरन मेटल का हमारा सपोज करिए एक टुकड़ा है, उसने जब एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन से रिएक्ट किया, थ्री ऑक्सीजन, और थोड़ा बहुत जो एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर है यानी कि वाटर, लेकिन वो कितना वाटर है हम यहाँ पे बैलेंस करने के लिए टू लिख रहे हैं, पर एक्चुअल में कितना मॉइस्चर है वो हमें नहीं पता है, इसलिए हम यहाँ पे एक्स लगा रहे हैं, ठीक है। तो two X molecules of hydrogen, मतलब two X molecules of water, sorry, ठीक है। तो ये जो है हमारा iron plus oxygen plus water, इन तीनों ने जब रिएक्ट किया तो क्या बनेगा, हाइड्रेटेड, यानी कि ये जो पानी है ये गीला नहीं कर रहा है, ये बस इसके साथ में है। इसका मतलब हम और आगे वाले चैप्टर में समझेंगे कि क्रिस्टलाइजेशन वाटर और एक्चुअल जो वाटर रहता है उसमें क्या अंतर होता है। तो आप बस इसको देखिए, ये हाइड्रेटेड है, मतलब आप इसको हीट करेंगे तो ये पानी उड़ जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रेटेड आयरन टू, रोमन में टू ऑक्साइड, ठीक है।
आ, ये जो है हमारा फॉर्मूला है इसका आयरन ऑक्साइड का, दो फॉर्मूले होते हैं एक्चुअली, तो इसलिए ये एक को मेंशन करने के लिए यहाँ पे ये लगाते हैं। तो ये जो फॉर्मूला है ये किसका है, रस्ट का, ठीक है, ये रस्ट का फॉर्मूला है। तो कैसे हुआ, आयरन ने ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ में रिएक्ट किया तो आपको हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड मिला। ये प्रोसेस। अब आपका लास्ट टॉपिक क्या है, रैंसिडिटी। रैंसिडिटी में क्या होता है, खाने की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ऐसी condition produced by aerial oxidation, मतलब कि हवा की वजह से ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस हो जाए अगर आपके फैट्स में या ऑयल्स में। फूड के अंदर आपका फैट और ऑयल होता है, ये फैट और ऑयल अगर ऑक्सीजन से रिएक्ट कर जाए हवा की, तो क्या हो जाएगा, फूड जो है उसमें क्या आ जाएगा, अनप्लीजेंट स्मेल और टेस्ट आ जाएगा, ठीक है। मतलब उसमें से स्मेल भी गंदी आएगी और उसमें से टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। ये एक मतलब ख़राब हो जाना, फूड ख़राब हो जाना। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल टू द पॉइंट बात कर रहे हैं हम, कहीं भी इधर उधर नहीं। पहला आप क्या करेंगे, उसमें एंटी ऑक्सी, आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में रैंसिडिटी क्या होता है और इसको प्रिवेंट कैसे करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कोरोजन रैंसिडिटी का एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब उन्हें प्रिवेंट कैसे करना है ये इंपॉर्टेंट है। फिर कोरोजन क्या होता है, इनकी डेफिनेशन, रैंसिडिटी की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। और आपका जो Oxidation रिडक्शन है उसमें कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है कौन रिड्यूस हो रहा है ये पहचानना, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट पहचानना, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और फिर आपके जो रिएक्शन है पांच टाइप, उनके एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब टू प्रिवेंट दिस आप क्या कर सकते हैं, आप ऐड कर सकते हैं antioxidant to the food containing, ऐसे फूड जिनके अंदर फैट और ऑयल हो उसमें आप एंटीऑक्सीडेंट डाल सकते हैं। तो, तो इसमें आप लोग क्या ऐड कर सकते हैं, दो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं मेन, बी एच ए और B H T, butylated hydroxy anisole और ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोलुइन, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप इसको नोट कर लीजिए। ये आपकी बुक में शायद नहीं है, मेरे ख्याल से तो नहीं है, पर ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। फिर उसके बाद क्या है, नाइट्रोजन गैस पैकिंग, मतलब कि आप क्या करें, जैसे लेस चिप्स है, ठीक है, लेस चिप्स को में जो हवा भरी जाती है, जो फूले फूले रहते हैं, उनमें हवा ऑक्सीजन की नहीं भरी जाती, उसमें हवा भरी जाती है नाइट्रोजन गैस की, ताकि ये जो नाइट्रोजन गैस है वो जो चिप्स है उनके साथ में रिएक्ट ना करे, ठीक है, और रिएक्ट ही नहीं करेगी तो वो सेफ रहेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हमने एंटीऑक्सीडेंट ऐड किए थे तो भी सेफ था, और चिप्स वगैरह इसमें नाइट्रोजन गैस डाल दी तो भी सेफ है। तीसरा क्या होता है, आप फूड को अपने रेफ्रिजरेटर में रखें, क्योंकि गर्मी के कारण जो मॉइस्चर डेवलप होगा उससे आपका फूड बच सकता है। अगर आप उसको फ्रिज में रखेंगे तो ठंडा रहेगा, इसलिए बचा हुआ रहेगा। फोर्थ आपका पॉइंट क्या है, आप एयर टाइट कंटेनर में रखें, यानी कि जिसमें हवा ना घुस पाए। सिंपल सी बात है, अगर एरियल Oxidation हो रहा है तो आप हवा ना घुसे ऐसे फूड में रखें, ऐसे कंटेनर में रखें। और फिफ्थ पॉइंट क्या है कि आप उसको लाइट से दूर रखें, क्योंकि जितना लाइट के पास में रहेगा उतना उसको ख़राब होने का खतरा रहेगा, रैंसिड होने का खतरा रहेगा।
तो ये आपके पॉइंट्स थे और ये आपका रैंसिडिटी था और बस ये चैप्टर ख़त्म हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया है चैप्टर। और अब हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करते हैं। तो ये देखिए आप, इसका क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि why does the colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in it. मतलब कि अगर कॉपर सल्फेट में आपने आयरन नेल डाला तो उसका कलर क्यों चेंज हो गया? क्योंकि Displacement Reaction हो गई। सिंपल सा है, आप ये रिएक्शन लिखिए और लिख दीजिए due to displacement reaction the colour is changed. दूसरा क्या है कि आपको एग्जाम्पल देना है एक Double Displacement Reaction का, तो आप ये वाला दे सकते हैं। देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, उसके साथ में आपने क्या डाला एच सी एल, तो वो हो गया एन ए सी एल और एच टू ओ, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन भी है, इसको याद रख लीजिएगा। फिर इसमें हमको आइडेंटिफाई करना है कि कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है कौन रिड्यूस हो रहा है, मैंने कहा ही था आप, आपसे। तो ये वाली रिएक्शन में मैं आपको बता दे रही हूँ, इसमें सोडियम ऑक्सीडाइज होगा क्योंकि देखिए सोडियम में ऑक्सीजन चला गया है प्रोडक्ट साइड में, और कौन सा रिड्यूस हो रहा है, तो ये खुद ही रिड्यूस हो रहा है, ऑक्सीजन गायब हो गया, ऑक्सीजन रिमूव हो गया, इसलिए वो रिड्यूस हो गया। फिर सेकंड पॉइंट है आपका कि carbon, sorry copper oxide plus hydrogen gives copper plus H two O. तो ये मैंने डिस्कस कर ही दिया था, इसमें हाइड्रोजन जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है और ये कौन रिड्यूस हो रहा है, सी यू ओ, क्योंकि इसमें से ऑक्सीजन चला गया। तो यहाँ से चैप्टर ख़त्म हो गया है। अब हम आपसे अगले वाले वीडियो में मिलेंगे, उसमें हम इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे एन सी ई आर टी के सारे। उसके बाद मैं आपको इसमें से जो बोर्ड लेवल का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो बताऊंगी। तो आपका जो पहला चैप्टर है ये वो फिनिश हो चुका है, और आपको इसमें कुछ भी डाउट हो या आपको कोई भी दूसरे टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो तो आप मेरे को प्लीज़ रिक्वेस्ट कर दीजिएगा नीचे, और लाइक करिए इसको, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, आप ही के लिए काम कर रहे हैं हम। और थैंक यू.